कभी भी शर्मिंदा ना हो अपनी इन चीज़ों पर आये जानते हैं नंबर एक अपने पुराने कपड़े आपकी पृतिभा को परिभाशित नहीं करते यह सच है कि हमारे कपड़े हमारे अस्तित्यों का हिस्सा होते हैं लेकिन हमारी प्रतिभा और क्षमता को वे कभी परिभाशित नहीं कर सकते। अपने काम में माहिर होने के लिए आपकी मेहनत संघर्ष और उत्साह महत्वपूर्ण है और यह केवल आपके वस्त्रों पर निर्भर नहीं करता है। जब आप अपनी कला या कौशल में माहिर होते हैं तो आपके पुराने कपड़े केवल एक छोटा विचार होते हैं जो आपके महत्वपूर्ण काम में कोई असर नहीं डालते। नमबर दो अपने गरीब या कमजोर दोस्तों पर गरीब दोस्तों के साथ रिष्टों में कोई इस्थिती नहीं होती। दोस्ती की महत्वपूर्ण बात ये है कि वे आपके जीवन के साथ ही हैं और आपके साथ हर परिस्थिती में खड़े हैं। ये रिष्टा धन या स्थिती से नहीं बलकि सच्चे स्नेह और समर्पन से बढ़ता है। गरीब दोस्त अकसर जीवन की सच्चाई को समझते हैं और आपके जीवन को अधिक सम्रद और सार्थक बनाते हैं। इसलिए दोस्त किसी खजाने की तरह हैं और इसमें कोई भी समाजिक स्थिती का कोई महद तो नहीं होता है। आज आप जो कुछ भी हैं वे उन्हीं की महनतों का नतीजा है। जिनोंने आपकी प्रेरणा संजीवनी शक्ती बनकर मार्ग दर्शन किया, उन्होंने आपको जीवन की सबसे मूलबूत मूल्यों को सिखाया है। समवेदना और सनेह दिया है। उनके साथ ने आपको जीवन के मार्ग की दिशा में बढ़ने का मौका दिया है। आपके व्रद्ध मातापिता को आज आपकी जरूरत है तो आज उन पर गर्व करें ना कि उन पर शर्मिंदा हो उन्हें बताएं कि हमारी आज की इस्थिती उनके सहियोग के बिना संभव नहीं हो सकती थी सफलता को बाहरी दिखावट से मूल्यांकित नहीं किया जा सकता हमारी दिखावट और हमारा समाजिक प्रतिष्ठान सफलता का मापदंड नहीं हो सकते सच्ची सफलता उस आंतरिक संतुष्टी और सुख में छिपी होती है जो सीख, विकास और समर्पन के माध्यम से प्राप्त होती है व्यक्ति की आत्म समर्पन, महनत और योगिता ही उसकी सफलता का सच्चा मापदंड होते हैं और यह उसके कपड़ों या बड़े घर की दि प्राप्ति विश्वास वाले लोग सच्ची सफलता का आनंद लेते हैं जो अपनी ही जीवन शैली में सुखद और संतुष्ट रहते हैं तो यह थी ऐसी चार चीजें जिन पर आपको कभी शर्मिंदार नहीं होना चाहिए थैंक्स फॉर वॉचिंग